जैसके आप जानते हैं कि एक बैंकिट रसोई घर में एक बार में बड़ी संख्या में लोगों के लिए खाना बनाया वपरोसा जाता है बड़े उपकरणों की मदद से ऐसे रसोई घर के कामकाच को कुशलता और प्रभावी रूप से करने में मदद मिलती है शेफराज ने हमें उसके रसोई घर को इस्तिमाल करने की अनुमती दी है आईए देखे कि उनके पास कौन-कौन से उपकरण है यह कीमा बनाने की मशीन है यह आपको बिना हड़ी वाले मास का महीन कीमा बनाने में मदद करती है आप इसका इस्तिमाल लाल मास का कीमा बनाने के लिए या विविन प्रकार के मास को एक साथ मिलाने के लिए कर सकते हैं वफैलो चॉपर का इस्तिमाल बड़ी मातरा में मास या सबसियों को बारिक काटने के लिए किया जाता है इसका आकार अलग-अलग हो सکता है Vegetable Processor कई समायोजनों वाली एक ऐसी मशीन होती है जो किसी भी सबसी को विविद प्रकार से काट सकती है Gravity Slicer किसी भी सबसी बिना हज़ी वाले माज या चीज आधी के टुखडे को एक मिलिमीटर से लेकर बारा मिलिमीटर मोटाई तक की पतली और समान अकार की फाकों में काट सकता है Tilting Pans ऐसे बड़े-बड़े कुकिंग पैन होते हैं जिनसे सूप या तरीकी बड़ी मात्रा को बिना पुरा पैन उठाए किसी दूसरे बर्तन में आसानी से इस्थानां तरित किया जा सकता है उन्हें हाथ से या किसी मशीन की सायता से चुकाया जा सकता है Steamer का उप्योग बड़े मात्रा में चावल और सबजियों को पकाने के लिए किया जाता है इनमें एक बार में 150 किलोग्राम तक की मात्रा पकाई जा सकती है Wet Grinders घूमने वाले बड़े-बड़े Grinders होते हैं जिनमें विभिन चीजों को पीसने के लिए पानी का उप्योग भी किया जा सकता है या बिना पानी के भी पीस आजा सकता है Combi Ovens का उप्योग किसी भी खाद्य सामगरी को भाप में पकाने या उसी सुखा भूनने के लिए किया जाता है ये आश्या रेचनक है ठीक इसके नाम की तरह, इसमें खाना पकाने की अलग-अलग विदियां अपनाई जा सकती है कन्वेंशनल डेक अवन वो उपकरण है, जिसमें केक और बिस्केट्स बेक किये जाते है पिज़ा अवन्स पिज़ा बनानी वाली बड़ी-बड़ी भट्टियां होती है इस अवन में तापमान बहुत ज्यादा होता है, इसलें का इस्तिमाल करते समय आपको हमेशा साफधान रहना चाहिए सालामेंडर रसोई घर का ऐसा उपकरण होता है, जो खादे सामगरी को ऊपर या नीचे ड्राइ हीट देता है क्या आप ये जानते थे? वॉक-इन फ्रीजर मास को हफ्तों तक के टानूं से सुरक्षित रखता है प्रोसेस्ट और अन्प्रोसेस्ट दोनों ही प्रकार के मास अंदर रखे जाते हैं और शेफ अंदर जाकर अपनी आवशक तानूसार जो से चाहिए उसे लेकर बहार आ सकता है वहीं दूसरी और रिच इन रेफ्रीजरेटर वो होता है जिसमें बार-बार इस्तिमाल होने वाली वस्तों रखी जाती हैं ताप ही उन्हें जल्दी से निकाला जा सके ये बहुत कुछ हमारे घर के रेफ्रीजरेटर जैसे ही होते है अंडर काउंटर रेफ्रीजरेटर या फ्रीजर सीधा या आड़ा रेफ्रीजरेटर होता है जिसके उपर एक मेज होती है जिस पर काम किया जाता है यहां ऐसी कुछ मशीने हैं जिने आपने अभी अभी देखा है अप्रोक्त सभी उपकरण या तो केवल वाश, बिजली या इंधन पर चलते हैं या फिर इनकी सयोजन पर इन्हें इस्तमाल करते समय सावधानी बढ़ते इन्हें पहली बार इस्तमाल करते समय किसी की मदद ले